हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब। पिछली क्लास में हमने पढ़ा था फॉर्म के बारे में। उसके अंदर हमने देखा था कि हमारे पास टेक्स्ट फील्ड होती है, टेक्स्ट बॉक्स होता है, बटन्स होते हैं, रेडियो बटन देखा था हमने उसके अंदर, और चेक बॉक्सेस को देखा था। और एक बटन देखा था हमने जिसके अंदर हमने क्या लिखा था, सबमिट। अब वो सबमिट बटन का काम क्या होता है, जितना भी डेटा आपने फॉर्म के अंदर फिल किया है उस डेटा को वो क्या कर देता है, सर्वर के ऊपर सबमिट कर देता है। वो तो हम उस बटन के ऊपर प्रोग्रामिंग करते हैं कि किस सर्वर के ऊपर जाना है। अब जो सबमिट बटन है उसके ऊपर भी हम क्या यूज़ करेंगे कि वो हमारी जो डेटा है उसको लेकर जाए सर्वर के पास। तो हम उसके लिए यूज़ करते हैं एक एट्रीब्यूट, और उस एट्रीब्यूट को क्या कहते हैं हम, मेथड। ठीक है, कि अब ये ऐसा कौन सा मेथड होगा जिसके थ्रू ये डाटा जाना चाहिए। अब ये मेथड हमारे पास कहाँ से आते हैं, ये मेथड आता है हमारा HTTP मेथड से। वेट अ मिनट, तो ये मेथड जो होता है हमारा वो हमारा कहाँ से आता है, हम इस मेथड को लेते हैं HTTP मेथड से। अब HTTP है क्या, HTTP का मतलब हो गया हमारा हाइपर टेक्स्ट, मैं लिख देता हूँ आपके लिए, hyper text markup, sorry hyper text transfer protocol. अब ये जो HTTP मेथड होता है इसके अंदर हमारे पास जनरली दो तरीके के मेथड होते हैं कि हम डेटा को किस तरीके से भेजना चाहते हैं। एक मेथड जिसकी बात करते हैं उसको हम कहते हैं गेट, और दूसरा मेथड जो है उसको हम कहते हैं पोस्ट। अब इन दोनों मेथड्स के अंदर भी वेरिएशंस होते हैं। जैसे कि अगर हम गेट की बात करेंगे तो गेट के अंदर क्या होता है कि जब हम एड्रेस, जब हम सबमिट बटन क्लिक करते हैं तो जितनी भी हमारी इंफॉर्मेशन होती है वो इंफॉर्मेशन क्या होती है, एड्रेस बार के अंदर फ्लो करती है। लेकिन जो पोस्ट मेथड होता है हमारा, उसके अंदर जो हमारी इंफॉर्मेशन होती है वो तो सेव होती है उसकी बॉडी में, किसकी, मेथड की बॉडी के अंदर, जिसकी वजह से वो जो भी इंफॉर्मेशन हमने अपनी कहाँ पे सेव की है, फॉर्म के अंदर सेव की है, वो इंफॉर्मेशन हमारे एड्रेस बार में नहीं दिखाई देती। तो जनरली यही एक मेजर डिसएडवांटेज है हमारे गेट मेथड का। दूसरी बात करेंगे गेट मेथड की, तो इसकी साइज लिमिटेड होती है। तो इन्हीं चीज़ों को हमें पढ़ना है कि मेथड के अंदर हम किसको यूज़ करें और किसको यूज़ ना करें। जनरली दोनों को यूज़ करते हैं, लेकिन अगर हमारी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन होगी तो हम किसको यूज़ करेंगे, मेथड को। किस मेथड को? पोस्ट मेथड को। हम ये तो नहीं चाहते ना कि कोई दूसरा इंसान हमारी जो कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन है उसको क्या कर ले, रीड कर ले। अब वो रीड कैसे कर लेगा? वो एड्रेस बार के अंदर देखेगा तो एड्रेस बार के अंदर सबसे पहले हमारा यूआरएल रहेगा जहाँ पे हम भेज रहे हैं, और उसके बाद हमारी जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो उस एड्रेस बार के अंदर आ जाती है। तो यही चीज़ें इसके अंदर लिखी हुई हैं। अगर हम बात करें पहली गेट मेथड की, तो ये गेट मेथड क्या कहता है कि method appends the form data to the URL in the name value pair. यहाँ पर ये यूआरएल के अंदर नेम वैल्यू पेयर के अंदर अपेंड कर देता है, ऐड कर देता है। जब इसके अंदर अपेंड कर देगा तो ये जो डेटा होगा हमारा, क्या वो सिक्योर होगा? वो तो सबको विजिबल हो जाएगा। अब ये क्या करता है कि this method is useful for form submission where a user want to bookmark the result. अब वो बुक मार्क करना चाहेगा अगर रिजल्ट को तो वो इसको भेज सकता है, लेकिन अगर वहां पे बुक मार्क नहीं करना चाहता उसको तो वो क्या करेगा, इस मेथड के थ्रू नहीं भेजेगा। दूसरी बात करते हैं कि जो गेट मेथड होता है इसके अंदर जो यूआरएल की हमारी साइज होती है ना, उसके अंदर अराउंड मान लो कि 3000 के करीब होती है। तो 3000 के अंदर अब हमारा जो इंफॉर्मेशन है, जो भी हमने डेटा इनपुट किया है, वो डेटा हमारे, ये तो ज़रूरी नहीं है कि वो 3000 के अंदर ही आ जाए। तो वो क्या करेगा कि अगर आपका डेटा जो है वो करीब 4 से 5000 कैरेक्टर्स का है, लेकिन गेट की साइज कितनी है, 3000 की है, तो जो 1500 बच गया वो कहाँ हो जाएगा, वो लॉस हो जाएगा। तो वो आपको दोबारा से रिट्रांसमिट करना पड़ेगा। तो ये प्रॉब्लम हमारी गेट के साथ आती है। लास्ट में ये कहता है कि जो हमारा गेट मेथड है उसके अंदर हमें अपनी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन पास नहीं करनी चाहिए। पहले की वेबसाइट देखोगे तो उन पहले की वेबसाइट्स के अंदर क्या होता था कि आप गेट मेथड को यूज़ कर रहे हो तो जिनको हम हैकर्स कहते हैं वो क्या करते हैं, वो इन्हीं tricks को यूज़ करके क्या करते थे, उस डेटा को चोरी कर लेते थे। अब मानो आपने जो यूज़र नेम और पासवर्ड बनाया और उसको सबमिट करने के लिए सर्वर पे आपने क्या यूज़ कर लिया है, गेट मेथड को यूज़ कर लिया, तो हमारा पासवर्ड भी और जो यूज़र नेम है वो दोनों के दोनों तो हमारे एड्रेस बार के अंदर यूआरएल के अंदर ऊपर दिखाई दे रहे हैं। जैसे ही वो वहां पर दिखाई देंगे, बंदा क्या आएगा, सीधा यूआरएल पे क्लिक करेगा, वहां से उसको उठाएगा, आपके यूजर नेम में आपका यूजर नेम लिख देगा, आपके पासवर्ड में आपका पासवर्ड लिख देगा, और आपकी जो वेबसाइट है या फिर आपका लॉगिन का जो फेज है उसके अंदर वो एंटर कर जाएगा। अब इससे डिसएडवांटेज क्या हुआ कि भैया सिक्योरिटी है तो है कहां पर, तो इसी वजह से हमने यूज किया पोस्ट मेथड को।
तो this method send the form data as an HTTP post transaction, ये पोस्ट ट्रांजैक्शन की तरह करता है। तो इसके अंदर होता क्या है कि जो पोस्ट मेथड होता है इसके अंदर हमारा डेटा जो है वो लिंक नहीं करता यूआरएल के साथ, जो हमारा वेबसाइट का यूआरएल है उसके साथ लिंक ना करके उस डेटा को ये कहाँ पे स्टोर करता है, अपनी बॉडी के अंदर। Form submission with the post method can not be bookmark, इसको बुक मार्क भी नहीं कर सकते। Post method is more robust and secure, ये ज़्यादा रोबस्ट है और सिक्योर है, किसके मुकाबले, गेट मेथड के मुकाबले। Post does not have size limitation, इसके पास कोई साइज लिमिटेशन नहीं है। आपका कितना ही ज़्यादा डेटा होगा फॉर्म के अंदर, इसको उससे कोई परेशानी नहीं होती है। तो कौन सा बेटर हुआ हमारा, पोस्ट मेथड। अब इसका एग्जाम्पल देखना है तो एग्जाम्पल देखने के लिए देखो फॉर्म एक्शन हमने किसके ऊपर परफॉर्म किया है, यहाँ पर एक्शन पेज डॉट पीएचपी के ऊपर। अब इसके अंदर Action dot page P H P ले लिया, उसके अंदर आपने अपना मेथड बता दिया कि किस मेथड से आपने इसको ट्रांसमिट करना है या सबमिट करना है, तो आपने यहाँ पर लिख दिया गेट मेथड। ठीक है, आगे चले, आपने अपना फर्स्ट नेम डाल दिया, इसके अंदर आप यूजर से उसका फर्स्ट नेम डलवा दोगे और यहाँ पर लास्ट नेम आ जाएगा, यहाँ पे ये लास्ट नेम, इसके अंदर लास्ट नेम डाल देगा। फिर उसके बाद वो क्या करेगा, सबमिट करेगा किसके उससे, गेट से। ठीक है, और एक बटन और ले लिया हमने सबमिट का ही, जिसके अंदर हमारा मेथड क्या होगा, पोस्ट का मेथड होगा। अब दोनों का डिफरेंस देखेंगे जब इनको एग्जीक्यूट करेंगे हम, तो दोनों का डिफरेंस हमें समझ में आएगा। जैसे ही हम इनपुट करते हैं, मैंने देखो यहाँ पे इनपुट कर दिया अपना फर्स्ट नेम नितिन और लास्ट नेम भी मैंने इनपुट कर दिया है इसके अंदर नितिन। अब मैं अगर सबमिट यूजिंग गेट बटन पे क्लिक करता हूँ, ठीक है, अगर मैं सबमिट यूजिंग गेट बटन पे क्लिक करता हूँ तो उसका रिजल्ट क्या क्रिएट होगा, उसका रिजल्ट ये होगा कि जो ये हमारा पेज है उसके अंदर हमें एड्रेस बार दिखाई देता है। उस एड्रेस बार के अंदर यहाँ पर हमारा देखो ये वेबसाइट का नाम आ गया और उसके बाद ये हमारे पेज का नाम आ गया, और पेज के नाम के बाद देखो ये इंफॉर्मेशन आ गई, फर्स्ट नेम, जो ये इनपुट हमने रिसीव किया है सर्वर पर, F name is equal to Nitin, L name is equal to Nitin, तो ये का ये डेटा हमारा देखो यहाँ पर आ गया है इसके अंदर एड्रेस बार के अंदर। तो ये ही प्रॉब्लम थी कि इसकी वजह से जो सिक्योरिटी थी वो हमारी ब्रीच हो रही थी। अगर हम इसी को पोस्ट मेथड से यूज करते हैं तो पोस्ट मेथड से यूज करेंगे तो रिजल्ट क्या बनेगा हमारा, अब ये हमने पोस्ट मेथड को यूज करके अपने डेटा को सर्वर पे सेंड किया है। तो यहाँ पर हमारी वेबसाइट का नाम आ गया, ठीक है, और उसके बाद ये action page dot P H P. लेकिन यहाँ पर ना हमारा एफ नेम दिखाई दे रहा है, ना हमारा यहाँ पे लास्ट नेम दिखाई दे रहा है। लेकिन जो डाटा हमारा रिसीव हुआ है सर्वर के ऊपर वो क्या था, F name is equal to Nitin and last name is equal to Nitin. तो ये डिफरेंस था एक पोस्ट और गेट मेथड का जो एग्जाम में पूछा जाता है। तो इसी के साथ फॉर्म खत्म होता है। अब हम चलेंगे अपने नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर। अब नेक्स्ट टॉपिक की बात करें तो इस नेक्स्ट टॉपिक के अंदर एक टर्म आती है और वो होती है हमारी document object model. Document object model आखिर होता क्या है? देखो, आपने क्या करा, एक वेबसाइट क्रिएट करी है जिसके अंदर आपने HTML का यूज किया है। अब HTML का यूज करा है तो उसके अंदर तो आपने लाखों बार टैग्स यूज किया होगा। अब वो लाखों टैग्स जो यूज किए हैं उनका एक ब्लूप्रिंट क्रिएट हो जब भी वो एग्जीक्यूट हो। तो जैसे ही हम अपनी वेबसाइट के ऊपर, अपने पेज के ऊपर क्लिक करते हैं और जैसे ही वो ब्राउजर के अंदर लोड होती है तो होता क्या है कि logical structure of document create हो जाता है और उस लॉजिकल स्ट्रक्चर को हम क्या कह देते हैं, डोम कह देते हैं। डोम की फुल फॉर्म क्या है? क्वेश्चन है हमारा कि what is the full form of DOM. तो आपके सामने ही लिखा हुआ है कि डोम की फुल फॉर्म क्या होती है हमारी, डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल। तो आपने जैसे ही मानो कि ये आपका पेज है और इसके ऊपर जैसे ही आप क्लिक करते हो तो एक ब्राउजर ओपन होगा, उसके अंदर आपने जो भी इसके अंदर कोडिंग की है तो वो यहाँ पर आपकी पेज डिस्प्ले हो जाएगा कि मेरा पेज किस चीज का है। अब जैसे ही पेज यहाँ पर डिस्प्ले होता है, इस ब्राउजर के अंदर लोड होता है, तो आपका एक स्ट्रक्चर क्रिएट होता है और वो स्ट्रक्चर कैसा होता है, ट्री के फॉर्म में होता है। तो सबसे पहले ये डॉक्यूमेंट हो गया। अब ये डॉक्यूमेंट का नाम आपका मानो कि क्या था, आपने लिख दिया कि मेरा था क्लास ऑफ HTML, ठीक है, ये आपका डॉक्यूमेंट का नेम था। अब उसके अंदर कितने एलिमेंट्स यूज हुए हैं, सबसे पहले रूट एलिमेंट ही आएगा, यह HTML सबसे बड़ा एलिमेंट है इसके अंदर तो वही आएगा। उसके बाद हमारा हेड सेक्शन आ गया। हेड सेक्शन के अंदर हमारा कौन कौन से एलिमेंट थे, टाइटल था, और टाइटल के अंदर हमने क्या टेक्स्ट यूज किया है, माई टाइटल यूज किया था। क्लियर है। अब जो बॉडी है उसके बारे में बता देगा कि इस बॉडी के अंदर हमने कौन कौन से टैग यूज किए हैं। तो एलिमेंट ए यानी कि एंकर टैग भी यूज किया है, हेडिंग के लिए एच वन किया है। अब इस एंकर टैग के अंदर हमने कौन सा एट्रीब्यूट यूज किया है, एच रेफ एट्रीब्यूट यूज किया है। आगे चले तो इसने बताया कि टेक्स्ट इसके अंदर एक पाथ भी दिया गया है। यहाँ पे हेडिंग एच वन के अंदर देखेंगे तो इसके अंदर भी एक टेक्स्ट का पता चला। तो इसने क्या करा कि एक ब्लूप्रिंट क्रिएट कर दिया। मानो कि आप एक स्कूल के अंदर गए, उस स्कूल के अंदर 200 से 300 कमरे हैं।
होते हैं इतने कमरे, या हॉस्पिटल लगा लो तो एक हॉस्पिटल गए उसके अंदर 200 से 300 कमरे हैं। तो आप पूछते हो ना, किसी पेशेंट से मिलने जाते हो तो कि इस पेशेंट का नाम ये है और ये पेशेंट मेरा कहाँ पर होगा, तो वहाँ पर एक रिसेप्शनिस्ट होती है। तो वो रिसेप्शनिस्ट का काम ये डोम करता है। क्या करता है डोम? उस रिसेप्शनिस्ट का काम कि वो रिसेप्शनिस्ट आपको तुरंत बता देती है देखकर कि ना सर आप 202 में जाओ या 301 में जाओ या 105 के अंदर जाओ। या फिर आप ये करते हो कि सीधा हॉस्पिटल में घुसे और उसके बाद आपने एक एक रूम को चेक किया, तो ऐसे 200 कमरों को चेक करने के लिए आपको कितना टाइम लग जाएगा। तो इससे ये पता चलता है कि जो डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल है वो हमारा लॉजिकल स्ट्रक्चर है, ठीक है, किसका, डॉक्यूमेंट का, और जिससे हम क्या कर सकते हैं, उस डॉक्यूमेंट को इजीली एसेस कर सकते हैं, यानी कि यूज कर सकते हैं या फिर उसके अंदर चेंजेस कर सकते हैं। तो डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल का बेसिक फंडा तो केवल इतना ही है। अब देखो इसके अंदर लिखा है कि फाइंडिंग HTML एलिमेंट्स। अब जो एलिमेंट्स हैं, मानो कि आपने जो कोड लिखा है उस कोड के अंदर तो अब लाखों बार आपने टैग्स को यूज किया है, लाखों लाइन का कोड है, तो आप ये तो कर नहीं सकते कि शुरू से लेकर बैठोगे उसके अंदर अल्ट्रेशन करने के लिए, चेंजेस करने के लिए कि आओ भैया हमें एच वन टैग के अंदर चेंज करना है या हमें पैराग्राफ टैग के अंदर चेंज करना है या हमें टी फुट के अंदर चेंज करना है, तो मैं उस पूरे कोड को तो पढ़ने वाला हूं नहीं। तो मेरे पास एक ऐसा फॉर्मेट होना चाहिए जिसके थ्रू मैं अपने जो टैग्स हैं उनके अंदर जो इंफॉर्मेशन है उसको मैं फैच भी कर सकूं, उसको मैं एडिट भी कर सकूं और उसको मैं क्या कर सकूं, मैनिपुलेट भी कर सकूं, यानी कि चेंज भी कर सकता हूं। तो उसके लिए HTML क्या कहती है कि हम HTML के एलिमेंट को एक्सेस कर सकते हैं जावास्क्रिप्ट के साथ, तो इससे हमें क्या मिल जाएगा, एलिमेंट्स मिल जाएंगे। अगर मानो आपको अपने पेज के अंदर एच वन टैग चाहिए, ठीक है, तो आप क्या करोगे, एक छोटा सा कोड लिखोगे और वो आपका एच वन टैग आपके सामने आ जाएगा। या फिर आप वो एच वन टैग के अंदर थोड़ा सा चेंज करना चाहते हो तो आप क्या करोगे, उस एच वन टैग के बारे में लिखोगे और उसके बाद आपकी जो इन्फॉर्मेशन है वो आपके सामने चेंज होके आ जाएगी। तो इजी भी हो गया। तो ये बात ये बताता है कि इसके अंदर कुछ तरीके होते हैं, जैसे कि जो एलिमेंट है हमारा, यानी कि जो टैग है उसको हम सर्च कर सकते हैं आईडी से भी, उस टैग के नेम से भी, या क्लास नेम से भी, या CSS सिलेक्टर से, या फिर HTML, HTML object collection से। क्लियर है इतनी बात। अब जब इसका एग्जाम्पल हम देखेंगे तो इसके एग्जाम्पल में देखो हमने क्या किया कि एक अपना पेज क्रिएट करना शुरू करा और इस पेज के अंदर सबसे पहले हमने हेडिंग दे दी जावास्क्रिप्ट HTML डोम, ठीक है, बेसिक है। आगे चले हमने पैराग्राफ टैग लिया, उसके अंदर हमने आईडी क्रिएट करी है। इस पी को और इस पी को देखोगे तो दोनों पी के अंदर हमारा डिफरेंस क्या है, इस पी के पास एक आईडी है लेकिन इस पी के पास कोई आईडी नहीं है, यानी कि ये पी अब अलग हो चुका है इस पी से। दोनों के अंदर जो डेटा है उनका डिफरेंस हमें दिखाई देगा। अब जो आईडी है हमने लिख दी यहाँ पर इंट्रो, ठीक है, और उसके बाद इस टैग के अंदर हमने अपनी इंफॉर्मेशन डाल दी कि find HTML element by ID, यानी कि ये जो डेटा है ये तो हमारा डिस्प्ले हो ही रहा है, ठीक है, लेकिन इस डेटा को हमने एक आईडी दे दी, किसके अंदर, टैग के अंदर। आगे चले हमने पैराग्राफ टैग लिया, उसके अंदर आईडी दे दी डेमो इस पैराग्राफ को, ठीक है, और इसके अंदर हमने कुछ भी नहीं लिखा। आगे चलते हैं हमने स्क्रिप्ट ओपन करी और स्क्रिप्ट के अंदर हमने अपना लिख दिया कि document dot get element by ID जो है, ठीक है, उसके अंदर हमें सर्च क्या करना है, इंट्रो को करना है, ठीक है, सर्च किसको करना है, हमें इंट्रो को करना है। आगे चले हमने लिख दिया कि जो डेमो है उसके अंदर इसको सर्च करना है। तो अब ये डेमो के अंदर क्या होगा, ये हमारा शो हो जाएगा। अब ये P I D is equal to demo बना के जो हमने ब्लैंक छोड़ा था, ये सारा का सारा कंटेंट उठ के इसके अंदर आएगा, ठीक है। क्या आएगा, अब जो document dot get element by I D, देखो यहाँ पर क्या मेन मेथड है, गेट एलिमेंट बाय आईडी। अगर आपको क्लास यूज करनी होगी तो गेट एलिमेंट बाय क्लास हो जाएगा, अगर आपको टैग यूज करना होगा तो यहाँ पर टैग हो जाएगा। आपने क्या कहा कि इस डेमो के अंदर, ठीक है, जो आईडी डेमो है इसके अंदर जो मेरा डेटा इंट्रो के अंदर था वो शो कर जाए। एक कंटेनर चाहिए होता है हमें जिसके अंदर हम अपना डेटा को शो कर सकें। तो ये टेक्स्ट लिख दिया आपने कि the text, the text from the intro paragraph is क्या है कि plus element dot inner H T M L. Script को बंद करा, बॉडी को क्लोज किया और HTML हमारी क्लोज हो गई। अब इसने रिजल्ट क्या दिया, इसने रिजल्ट दिया हमें कि finding H T M L element by I D, ठीक है, ये तो हमारा एच वन टैग के अंदर था या फिर पैराग्राफ टैग के अंदर, किसी के अंदर था, लेकिन the text from the intro paragraph is, ये यहां पर दिखाई दे रहा है जो लिखा हमने। उसके बाद ये हमारा रिजल्ट है, ये आया हमारा finding H T M L element by I D. लेकिन अगर मैं क्या करता हूं कि इस इंट्रो को चेंज कर देता हूं, मैंने यहां पे इंट्रो की जगह इट्रो लिख दिया गलती से, तो अब मेरे पेज के ऊपर क्या डिस्प्ले होगा रिजल्ट, तो मेरे पेज पे डिस्प्ले क्या होना चाहिए रिजल्ट।
देखो यहाँ इंट्रो कर दिया है तो मेरे पेज पे क्या आया, यहाँ पर कुछ भी नहीं आया सर्च के अंदर, क्योंकि मुझे जो आईडी मैंने दी थी इंट्रो उसके अंदर कुछ मिला ही नहीं, जिसकी वजह से यहाँ पर मेरा रिजल्ट फेल हो गया है। लेकिन यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर मेरा रिजल्ट आ गया। ऐसे ही हम क्या करते हैं, क्लास के अंदर करके देखते हैं। अब यहाँ पर मेरा जो पी एलिमेंट है उसके अंदर मैंने क्लास डिफाइन कर दी है कि इंट्रो, ठीक है, और दूसरी क्लास डिफाइन कर दी इंट्रो। अब आप ये कहोगे कि सर यहाँ पर तो दो दो क्लासेस हैं, ठीक है, और दोनों एक ही टैग के अंदर यूज की हैं और दोनों का नाम ही इंट्रो है, तो आप किस वाली क्लास को शो कर पाओगे यहाँ पर? तो हम इसके अंदर क्या करते हैं, हम अपना जैसे इंडेक्स करते हैं वैसे ही यहाँ पर देखो एक्स जीरो, यानी कि मैंने यहाँ पे पोजीशन बता दी कि जो पहली पोजीशन पे होगा उसको मुझे यहाँ पर स्क्रीन के ऊपर डिस्प्ले करना है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो रिजल्ट आया ये हमारा हेलो वर्ल्ड आ गया। लेकिन अगर मैं यहाँ पर एच एक्स जीरो की जगह एक्स वन कर देता तो मेरा रिजल्ट हेलो वर्ल्ड की जगह ये जो इंट्रो लिखा है ये आ जाता, ठीक है। तो इसके साथ हमारा डोम भी कंप्लीट होता है। तो डोम ने हमें क्या सिखाया है कि देखो यहाँ इस एग्जाम्पल में देख लो कि यहाँ पर जैसे ही मैं चेंज करता हूँ तो यहाँ पे क्या हो गया, इसने मेरे को बता दिया ये, ठीक है, जो सेकंड के अंदर आया था मेरा इंडेक्स चेंज हो गया था, एक्स वन पे पहुंच गया था। इसके अंदर मेरा इंडेक्स किसके अंदर था, एक्स जीरो के ऊपर। तो डोम हमारा क्या है, एक लॉजिकल स्ट्रक्चर होता है, और उस लॉजिकल स्ट्रक्चर से क्या काम होता है हमारा कि हम किसी भी टैग को फाइंड कर सकते हैं, उसके अंदर अल्ट्रेशन कर सकते हैं, उसको हम ऐड कर सकते हैं उसके अंदर कोई भी कंटेंट, ठीक है। तो आज की क्लास में इतना ही, और देखा जाए तो HTML हमारा ख़त्म हो चुका है। तो नेक्स्ट क्लास के लिए वेट करें, तब तक पढ़ते रहें। Okay, take care, bye.